Amazon और Flipkart के बाद Online Selling Business स्टार्ट करना है तो फिर नाम आता है Miso का Miso एक ऐसी कमपनी है जो कि पिछले कुछ सालों में बहुत तेजी से उभर कर हम सभी के सामने आई है और Miso आपको ये मौका दे रही है कि आप 0% कमिशन में उसके साथ जुड़कर एक Online Selling का बिजनिस सुरू कर सकते हैं इस बिजनिस को आप कैसे करेंगे, कितनी लागत लगेगी, कितना खर्चा होगा इसके लिए आपको क्या क्या चीजों की जुरत होगी आज की वीडियो में हम पूरा डीटेल पे शेयर करेंगे यदि आप भी मीशों के साथ जुड़कर मीशों के सैलर पार्टनर बनना चाहते हैं तो इस वीडियो को पूरा जरूर देखेगा क्योंकि इस वीडियो में मैं A to Z पूरी जानकारी आपको देने वाली हूँ चलिए शुरू करते हैं लेकिन उससे पहले यदि अभी तक मेरे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं के तो चैनल को सब्सक्राइब करके बैल पे जरूर क्लिक कर लिजेगा ताकि कोई नोटिफिकेशन आप से मिसना हो साथ लगाए आप वीडियो को लाइक भी करिएगा अगर आपके लिए helpful होती है सबसे पहले मीशो में seller बनने के लिए आपको ये decide करना पड़ेगा कि आप कौन से product को मीशो पे sell out करना चाहते हैं मीशो में बिजनेस सुरू करने के इस वीडियो को मैंने 6-7 पॉइंट में डिवाइट किया है येदि आप इस पॉइंट को समझ लेते हो तो आपके लिए काफी हैल्फ होगी और आप आंगे चलके एक successful मीशो शैलर बन सकते हैं हमारा फर्स्ट पॉइंट है कि मीशो के साथ बिजनेस सुरू करने के लिए हमें जगह कितनी चाहिए होगी तो दोस्तो मैं आपको एक बात बता दू कि यदि आप बिजनेस सुरू करना चाहते हो तो कोई एस्ट्रा खर्च करने की ज़रूरत नहीं है आप मीशो के साथ अपने इस बिजनेस को अपने घर से सुरू कर सकते हैं यदि आपके पास आपके घर पे एक छोटा सा रूम है तो आप वहाँ पे प्रोडेक्ट को रख सकते हैं वहीं से आप मीशो के बिजनेस को सुरू कर सकते हैं घर एक ऐसा platform है जहाँ पे आपके अलाबा आपके घर वाले भी इस पे participate कर सकते हैं यानि वो भी help कर सकते हैं तो घर आपके लिए best होगा अगर आपके घर पे एक छोटा सा room है तो आप वहाँ से मीजो के साथ business सुरू कर सकते हैं अब मीजो पर हमारा point है वो है GST number कैसे लें जैसे कि आप सभी जानते हैं कि e-commerce site पे अपने business को start करने के लिए GST number की जुरत होती है चाहिए फिर आप Amazon पे करे, Flipkart पे करे या फिर आप मीजो पे करे GST number जैसे कि आप बाहर से बनवाते हैं तो आपको काफी ज़दा problem भी होती है लेकिन इस problem को देखते हुए मीजो ने आपको एक facility प्रोवाइड की है कि आप मीजो से जुर कर GST number ले सकते हैं जब आप मीजो पे seller account पे register करेंगे तो वहाँ पे आपको GST number का भी option मिलता है यदि आप मीजो की तरफ से GST number के लिए apply करेंगे तो आपको महस 799 रुपय ही pay करने होंगे और यदि आप कहीं बाहर से GST number के लिए apply करते हों तो आपको कम से कम 1,500 रुपय खर्चा करना होता है साथ ही भागदौर भी करनी होती है यह आपके उपर depend करता है कि आपको GST number कहां से लेना है अगर आप MISO से GST number लेते हैं तो यह उतने ही समय में आपके पास पहुंचता है जितनी समय पे आप कहीं बाहर से या another platform से apply करते हैं तो आप चाहें तो MISO से GST number के लिए apply कर सकते हैं इसके लिए हमें किन-किन चीजों की जुरत होगी तो जैसा कि मैं आपको बता दू कि सबसे पहले आपको उस product की जुरत होगी जो आप MISO पे sell out करना चाहते हैं उसके अलावा यदि आप system रखते हैं अपने पास system मतलब computer रखते हैं laptop ये desktop तो बहतर होगा otherwise अपना seller account आप अपने mobile से भी operate कर सकते हैं लेकिन उसमें दिक्कत ये हो जाएगी कि आपको phone छोटे मिलेंगे हो सकता है आपको कुछ दिनों तकलीफ हो लेकिन अगर आपके पास नहीं है तो आप mobile से भी शुरू कर सकते हैं लेकिन आप बहतर तरीके से काम करना चाहते हैं आप चाहें तो लोकल ट्रेप भी ले सकते हैं इसके अलावा अगर आप ब्रांड के ट्रेप यानि मीसो ब्रांड का टेप लेना चाहते हैं तो आप उसे online order भी कर सकते हैं इसके अलावा आपको एक कैची की या सीजर की भी जुरूरत पड़ती है तो यहीं कुछ चीजे थी जो की मीसो का बिजनेस सुरू करने के लिए ज़रूरी है इसके अलावा ऐसे unique product जो की मीसो पे अल्रेडी नहीं है और market में आसानी से नहीं मिल पाते तो आप उसे भी यहाँ पे sell out कर सकते हैं आप स्वेम दोरा बनाए हुए product में क्या क्या आता है जैसे आप मालेजे कोई अच्छा कपड़ा सिल सकते हैं कपड़े का business start कर सकते हैं या फिर आपकी कोई shop है तो अपने shop को भी आप online ला सकते हैं इसके अलावा आप यहाँ पे bag या फिर आप यहाँ पे toys का भी business कर सकते हैं आपके उपर depend करता है कि आप क्या बना सकते हैं और क्या sell करना चाहते हैं तो चलिए यहाँ पे यह बात हो गए कि क्या sell करें next point है हमारा की कैसे sell करें क्योंकि मीसो पे जब हम जाते हैं तो वहाँ पे तो seller account का कोई option ही नहीं आता है मैं आपकी जानकारी के लिए बता दू जब आप miso.com पे जाते हैं तो यह एक shopping website है जहाँ पे आप shopping कर सकते हैं मीसो के साथ seller बनने के लिए आपको जाना पड़ेगा supplier.miso.in पे आप जब supplier.miso.in पे जाते हैं तो वहाँ पे आप seller account के लिए आसानी से register कर सकते हैं register करने के बाद आपको यहाँ प्रोडेक्ट को listing करना होगा. listing करने के बाद ही आपकी selling की process स्टार्ट होती है. अब account बनाने के लिए हमें किन-किन दस्तावेजों की जुरत होती है ये भी हम देख लेते हैं. तो सबसे पहले आपका pen card होना चाहिए जो कि लगभग सभी के पा उसके अलावा आपका bank account नमबर जो की जिसमें आपको पैसे चाहिए होते हैं. जैसे कि आपको सभी को पता है कि यदि मीसों में selling होती है तो 0% commission पे सारा पैसा आपके account पे असानी से आ जाता है. उसके अलावा आपका email ID चाहिए और आपका mobile नमबर. क्योंकि यहाँ पे application course आते हैं जहाँ पे आपको verified करना होता है. तो यह कुछ document हैं जो कि आपके पास bonus जरूरी है. अब चली यह देखते हैं कि मीसों के साथ business सुरू करने में हमें खर्चा कितना आ जाएगा. यदि आप अपने cell phone से business start करना चाहते हैं तो cell phone में आपके data का खर्च हो सकता है. इस उसमें material की लागत लगती है. वो आपकी खर्च पे आता है. इसके अलाबा यदि आप एक computer या laptop लेते हैं तो मेहच 10-15,000 में आपको एक computer या laptop मिल जाता है second hand. और यदि आप एक printer लेते हैं तो वो भी second hand मिल जाता है. जरूरी नहीं है कि आप hi-fi quality का ही printer लें. उसके अलाबा टेप और कैची का खर्च अलग से होता है. तो मुस्किल से 40-45,000 में आपका ये मीसो का business start हो सकता है. लेकिन अगर आप mobile से सुरू करेंगे और अपने product को स्वयम से करेंगे तो आपका खर्च काम लग सकता है. तो चलिए अब हम इसमें ये देखते हैं कि हम इसमें profit कितना कम आएंगे. जिसमें जितना product मंगवाते हो और product में जो भी price है उस price से आप उपर कितना कमाना चाहते हो यही आपका profit होता है. जैसे मैं आपको बता दू कि यदि आपने कोई product लिया उसकी कीमत 500 रुपे है और अगर आप मीसो में उसे 800 रुपे में बेशते हो तो 300 रुपे का मीसो आपको पूरी सुतंतरता देता है कि आप अपने product को कितने में बेचना चाहते हैं. तो ये थी पूरी जानकारी मीसो पर अपना business सुरू करने की. जानकारी छोटी थी पर आई होप कि आपको जानकारी काफी helpful लगी होगी. आपके लिए helpful होती है वीडियो तो वीडियो क के साथ तब तक के लिए बाबाए.